हेलो वेलकम बैक दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हमारे YouTube channel Gupta online tutorial में। दोस्तों आज की वीडियो में हम बताने वाले हैं कि पाकिस्तान देश कब बना और इसे किसने बनाया, ठीक है। आज का मेरा टॉपिक रहेगा पाकिस्तान के बारे में, क्योंकि पाकिस्तान जो है हमारा क्या पड़ोसी देश है, ठीक है। इसलिए मेरा टॉपिक है कि पाकिस्तान देश कब बना और पाकिस्तान को किसने बनाया। और आज का वीडियो है हमारा हिस्ट्री का थर्ड पार्ट है। अगर अभी तक आपने मेरे फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट को नहीं देखा है तो फर्स्ट और सेकंड पार्ट को देख लीजिए, ठीक है। फर्स्ट पार्ट में हम हिस्ट्री के बेसिक्स क्लासिफिकेशंस को बताए हैं, और रहा सेकेंड पार्ट, सेकेंड पार्ट में हम ये बताए थे कि इंडिया के कौन-कौन से नाम हैं, ठीक है। इंडिया के नाम पांच नाम हैं, ठीक है। और है क्या कि इंडिया का, इंडिया का कोई भी इतिहासकार क्यों नहीं है, ठीक है। यानी किसी भी आदमी को भारतीय इतिहास का इतिहासकार क्यों नहीं कहा जाता है, ठीक है। यही है सेकेंड वीडियो में, जरूर देखिए क्योंकि आपको समझ में आएगा कि क्यों नहीं इतिहासकार कहा जाता है। ओके, देखिए आज का टॉपिक है कि पाकिस्तान देश कब बना और पाकिस्तान नाम किसने रखा, इसको किसने बनाया। इन माइंड में क्वेश्चन आते रहता है कि पाकिस्तान आखिर आया कहाँ से। शुरू में तो पाकिस्तान था नहीं, ठीक है। तो मैंने हमको ये जानना है कि पाकिस्तान देश बना कैसे, ठीक है। तो यहाँ है कि 1933 ईस्वी में, ठीक है, 1933 ईस्वी में नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर, ठीक है, प्रोविंस, ठीक है, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस के पांच प्रांत को, ठीक है, यानी उत्तरी पश्चिमी सीमा प्रांत के पांच प्रांत को कुछ कुछ पार्ट को लेकर क्या हो गया कि पाकिस्तान देश को बनाया गया, ठीक है। और उस, मतलब एक ऐसा जगह बनाया गया जिसका नाम पाकिस्तान रखा गया। शुरू में तो पाकिस्तान देश नहीं था, क्योंकि शुरू में पाकिस्तान जो था क्या इंडिया का पार्ट था, ठीक है। इसलिए हम शुरू में ये नहीं बोल सकते कि शुरुआत से ही पाकिस्तान का एक प्रकार का देश है। ओके, तो सबसे पहले देख लीजिए कि 1933 ईस्वी में नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर, ठीक है, फ्रंटियर प्रोविंस के पांच राज्य को लेकर क्या बनाया गया, पांच राज्य से पांच प्रांत को लेकर क्या पाकिस्तान बनाया गया, ठीक है। अब यहाँ मेनली क्वेश्चन ये आता है कि पाकिस्तान नाम रखा किसने, ठीक है। तो पाकिस्तान नाम रखने वाला था चौधरी रहमत अली और उसके बहुत अच्छे दोस्त थे मोहम्मद इकबाल, ठीक है। उन्होंने ही पाकिस्तान नाम को रखा था। वो दोनों, वो दोनों जो थे लेके कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से बहुत अच्छे दोस्त थे।
उन्होंने पाकिस्तान नाम रखा क्यों? तो पाकिस्तान नाम यह सोच के रखा कि पाकिस्तान है लेकिन एक पवित्र स्थान के रूप में जाना जाएगा। ठीक है, पाकिस्तान जो है एक पवित्र स्थान के रूप में जाना जाएगा, इसलिए उन्होंने पाकिस्तान नाम रखा। ओके, अब देखिए हम बताते हैं कि सबसे पहले पाकिस्तान नाम पांच जो बताए थे, पांच प्रोविंस को लेकर बनाया पाकिस्तान। सबसे पहले देखिए कि पाकिस्तान बनाने के लिए किया क्या। तो फर्स्ट ऑफ ऑल है पंजाब से पी वर्ड को लिया गया, ठीक है, अफगानिस्तान से ए लिया गया, कश्मीर से के लिया गया, इंडस से आई लिया गया और बलूचिस्तान से स्थान लिया गया है। ठीक है, यानी पांच प्रोविंस मतलब पंजाब, अफगानिस्तान, कश्मीर, इंडस और बलूचिस्तान, इसी पांचों से एक एक वर्ड को लेके क्या बनाया गया, पाकिस्तान बनाया गया। ठीक है, और यहाँ है कि इसका नाम पाकिस्तान मतलब एक ऐसा जगह बनाया गया, ठीक है, जिसका नाम क्या होगा, पाकिस्तान रखा गया। ठीक है, अब हिंदी में भी देख लेते हैं। हिंदी में भी है कि पंजाब से क्या कि प लिया गया, अफगानिस्तान से आकार का मात्रा लिया गया, ठीक है, कश्मीर से क लिया गया, फिर है इंडस, ठीक है, इंडस से क्या किया गया, दीर्घई का मात्रा लिया गया है। ठीक है, और लास्ट में बच जाता है बलूचिस्तान, तो बलूचिस्तान से स्थान शब्द लिया गया है। इस प्रकार है पंजाब, अफगानिस्तान, कश्मीर, इंडस और क्या है बलूचिस्तान। ठीक है, बलूच बलूचिस्तान के क्या हो जाता है, पाकिस्तान पूरा हो जाता है। ठीक है, तो आपका डाउट खत्म हो गया कि पांच प्रोविंस कौन कौन सा था, तो पंजाब, अफगानिस्तान, कश्मीर, इंडस और लास्ट में है बलूचिस्तान। इन इन्हीं पांचों को मिलाकर बनाया गया था पाकिस्तान। ठीक है, अब है नेक्स्ट कि पाकिस्तान शब्द बनाया किसने। ठीक है, तो देखिए नीचे में लिखा हुआ है चौधरी रहमत अली, ठीक है, चौधरी रहमत अली और मोहम्मद इकबाल ने ही पाकिस्तान पाकिस्तान नाम रखा। ठीक है, चूंकि ये दोनों थे कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय में पढ़ते थे, वहाँ के स्टूडेंट थे, तो इन लोगों को समझ था कि पाकिस्तान शब्द का मतलब क्या होता है। तो पाकिस्तान शब्द था, इसका मतलब होता है कि एक पवित्र स्थान। ठीक है, इन्होंने यह सोच के पाकिस्तान नाम रखा कि आगे चलकर यह एक पवित्र स्थान के रूप में जाना जाएगा, एक पवित्र स्थान के रूप में जाना जाएगा। लेकिन इनको ये नहीं पता था कि यह पाकिस्तान आगे चलकर क्या हो जाएगा कि बहुत खूंखार हो जाएगा, आतंकवादी देश बन जाएगा। यह क्या करता है वर्तमान समय में, क्या करता है, आतंकवादी को भेजता है, इंडिया भेजता है। लेकिन हमारे इंडियन भी तो कम होशियार नहीं है ना, इंडियन सैनिक करते हैं जब भी बॉर्डर में घुसता है तो वहाँ पे ढेर कर देते हैं, तो मन खुश हो जाता है बेचारा का, बहुत अच्छा रहता है। ठीक है, फिर भी अपने आदत से बाज नहीं आता है पाकिस्तान, बारंबार हमला करते रहता है। क्या करें, लात जूता खाने का आदत हो गया है ना इनका, समझ गया ना। अब देखिए, अब बता रहे हैं अब नेक्स्ट अब देखिए, अब हम बताएंगे कि मेनली पॉइंट और यह रह जाता है कि पाकिस्तान देश तो बना, सबसे पहले बताया कि पांच स्टेट को लेके बना, तो यहाँ शुरू में तो पाकिस्तान देश अलग था नहीं, तो पाकिस्तान देश कब बना और उसका मांग सबसे पहले कौन रखा था कि पाकिस्तान को एक अलग देश बनाया जाए, ठीक है। तो यहाँ है 23 मार्च 1940 ईस्वी को, 23 मार्च 1940 ईस्वी को पाकिस्तान देश अलग देश की मांग, ठीक है, पाकिस्तान अलग देश की मांग मोहम्मद अली जिन्ना ने रखा था, मोहम्मद अली जिन्ना ने रखा था, ठीक है। इसलिए 23 मार्च को ही पाकिस्तान दिवस के रूप में मनाया जाता है। फिर से एक बार सुन लीजिए, 23 मार्च 1940 ईस्वी को मोहम्मद अली जिन्ना ने क्या हुआ कि पाकिस्तान, पाकिस्तान क्या था, पाकिस्तान अलग देश का मांग किया था, इसलिए क्या है कि 23 मार्च को पाकिस्तान दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। अगर कोई बोल दे कि पाकिस्तान दिवस कब मनाया जाता है तो क्या हो जाएगा, 23 मार्च 1940 ईस्वी को पाकिस्तान दिवस मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 23 मार्च उन्नीस सौ चालीस ईस्वी को ही मोहम्मद अली जिन्ना ने सबसे पहले पाकिस्तान का मांग किया था, ठीक है। अब नेक्स्ट में आता है कि मांग तो 40 में किया गया, लेकिन पाकिस्तान अलग देश कितने ईस्वी में बना, ठीक है। मेनली ये टॉपिक भी है कि पाकिस्तान अलग देश कितने ईस्वी में बना, ओके। तो यहाँ ये माना जाता है पाकिस्तान जो है अलग देश 15 अगस्त 1947 को बना, ठीक है। भारत के चूंकि 15 अगस्त को बना था पाकिस्तान अलग देश, ठीक है, चूंकि माउंट लॉर्ड माउंटबेटन योजना द्वारा माउंटबेटन ने क्या किया, भारत और पाकिस्तान का विभाजन किया था, इसका बॉर्डर लाइन अलग अलग चेंज किया गया तब उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में। अब यहाँ है कि पाकिस्तान के लोग क्या कहते चौदह अगस्त को मनाते हैं क्या चीज़, आज़ादी दिवस, ठीक है, इंडिपेंडेंस डे, जबकि भारत के लोग पंद्रह अगस्त को मनाते हैं। इसका कारण ये है चूँकि रात का समय था जब कंट्री का विभाजन हुआ था, तो चूँकि जब हम जानते हैं कि जीएमटी लाइन से सब देश का क्या हो जाता है कि अपना अपना टाइम जोन मा, माना जाता है। तो जब यहाँ था कि जब इंडिया में जब इंडिया में रात का बारह बज रहा था, उस समय पाकिस्तान में क्या था, साढ़े ग्यारह ही बज रहा था। इसलिए पाकिस्तान जो क्या अपना क्या होता है कि इंडिपेंडेंस डे एक दिन पहले मनाता है, यानी चौदह अगस्त को पाकिस्तान जो है अपना इंडिपेंडेंस डे मनाता है, ठीक है। अब देखिए, तो यही मेनली था कि पाकिस्तान देश कब बना, अलग देश बना तो कब, तो बन जाएगा क्या चौदह पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को, ठीक है। अगर बोले कि पाकिस्तान दिवस कब मनाया जाता है तो हो जाएगा तेईस मार्च को। पाकिस्तान शब्द किसने दिया, चौधरी रहमत अली दिया था और मोहम्मद अली, चौधरी रहमत अली और मोहम्मद इकबाल ने दिया था पाकिस्तान शब्द, ठीक है। बनाया गया कैसे, तो north west front frontier province के पांच प्रोविंस से क्या होगा कि पाकिस्तान शब्द बनाया गया था, ठीक है। अब लास्ट देखिए, चलिए इतना हो गया। अब देखिए हम बताते हैं आगे कुछ टॉपिक को कि पाकिस्तान शुरुआत में कितने पार्ट में बटा हुआ था। क्योंकि शुरुआत में हम ये जानते हैं कि पाकिस्तान क्या था, पाकिस्तान दो पार्ट में बटा हुआ था, ठीक है। एक था पूर्वी पाकिस्तान और एक था पश्चिमी पाकिस्तान, ठीक है। उसको हम आगे बता रहे हैं, तब तक वेट कीजिए। चलिए देखते हैं अब अब देखते हैं पाकिस्तान। शुरुआत में जो पाकिस्तान था वो दो पार्ट में बटा हुआ था, ठीक है। एक पार्ट था पूर्वी पाकिस्तान, दूसरा पार्ट था पश्चिमी पाकिस्तान, ठीक है। पहला पार्ट था पूर्वी पाकिस्तान और सेकंड पार्ट था पश्चिमी पाकिस्तान। पूर्वी पाकिस्तान जो है वो आज का क्या है, आज का बांग्लादेश है, ठीक है। आज का बांग्लादेश जो है पूर्वी पाकिस्तान है और पश्चिमी पाकिस्तान जो है वर्तमान का पाकिस्तान है वो पश्चिमी पाकिस्तान है, ठीक है। अब यहाँ है कि 26 मार्च, ठीक है, 26 मार्च 1971 ईस्वी को अलग देश बांग्लादेश की मांग किया गया था, ठीक है। 26 मार्च 26 मार्च 1971 ईस्वी को, ठीक है, 26 मार्च 1971 ईस्वी को अलग देश बांग्लादेश की मांग शेख मुजीबुर रहमान ने किया था, ठीक है। अलग देश बांग्लादेश की मांग शेख मुजीबुर रहमान ने किया था, जो क्या है कि वर्तमान की प्रधानमंत्री, ठीक है, वर्तमान में बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना के पिताजी हैं, ठीक है। तो शेख मुजीबुर रहमान जो है वर्तमान के बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना के, शेख हसीना वाजिद के पिताजी हैं, ओके। तो मेनली यही है कि बांग्लादेश का मांग कब किया गया, तो ये हो जाएगा 26 मार्च उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी को। किसके द्वारा किया गया? शेख मुजीबुर रहमान के द्वारा किया गया, ठीक है। अब समझ में आ गया कि पूर्वी पाकिस्तान पश्चिमी पाकिस्तान, ठीक है। अब देखिए, अब हम देखते हैं कि बांग्लादेश अलग देश के रूप में कब उभरा, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए कि यहाँ है कि बांग्लादेश अलग देश का मांग सबसे पहले किया था 26 मार्च को शेख मुजीबुर रहमान ने। अब यहाँ है कि जब अलग देश बांग्लादेश का मांग किया गया तो यहाँ है कि इंडिया, उसमें प्रधानमंत्री था इंदिरा गांधी, इंदिरा गांधी उस समय की प्राइम मिनिस्टर थी। तो इंदिरा गांधी जो लेके अपने इंडियन सैनिक को अलग देश बांग्लादेश बनाने के लिए क्या हो गया कि पाकि यहाँ पूर्वी पाकिस्तान भेज दिया, ठीक है। तो वहाँ पे क्या हो गया कि इंडियन सैनिक जब पूर्वी पाकिस्तान गए तो वहाँ हुआ था कि तिरानवे हज़ार, ठीक है, तिरानवे हज़ार पाकिस्तानी सैनिक अपने आप को क्या हो गया बांग्लादेश की राजधानी ढाका में खुद को सरेंडर किया था, ठीक है। तो वही है 16 दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी को तिरानवे हज़ार पाकिस्तानी सैनिक, ठीक है, ने खुद को बांग्लादेश की राजधानी ढाका में सरेंडर किया था, ठीक है, ढाका में सरेंडर किया था।
किसके सामने में सरेंडर किया था? तो यहाँ हो जाएगा भारतीय सैनिक के सामने में सरेंडर किया था। क्योंकि वो दिन कौन था? सोलह दिसंबर था, इसलिए सोलह दिसंबर को क्या हो जाता है कि पाकिस्तान ये सोलह दिसंबर को भारत विजय दिवस के रूप में मनाता है। क्योंकि तिरानवे हज़ार पाकिस्तानी सैनिक का मतलब बहुत बड़ा हो जाता है एक टुकड़ी। तो यहाँ है क्या कि यह जो है सरेंडर दुनिया का सबसे बड़ा सरेंडर है, ठीक है, इसलिए क्या है कि भारत इसे विजय दिवस के रूप में मनाता है। और इंडिया में क्या होता है कि इसी सोलह दिसंबर को कि विजय की खुशी में, यानी क्या था कि इंडियन सैनिक क्या था कि वहाँ पाकिस्तान में विजय हुआ था, इसे विजय की खुशी में प्रत्येक वर्ष सोलह दिसंबर को क्या हो जाता है कि विजय दिवस के रूप में मनाया जाता है। सोलह दिवस को विजय दिवस के रूप में मनाया जाता है। और इंडिया गेट पे, ठीक है, दिल्ली के इंडिया गेट पे अमर जवान ज्योति जलती रहती है, ठीक है। अब यह है कि अमर जवान ज्योति स्मारक जो है यह उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी के बाद शहीद हुए सैनिकों की याद में बनाया गया है, ठीक है। मेनली है कि यह जो अमर जवान ज्योति स्मारक है यह उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी के बाद शहीद हुए सैनिकों की याद में बनाया गया है, ठीक है। अब मेनली समझ में आ गया होगा कि बांग्लादेश बना कैसे, इसको किसने बनाया, सबसे पहले बांग्लादेश की मांग किसने किया, ठीक है। तो अब समझ में पूरा का पूरा क्लियर हो चुका है। अब नहीं लगता है कुछ, अगर आपको इसमें से कोई प्रॉब्लम लगता है कि पाकिस्तान और पा-, पाकिस्तान और बांग्लादेश के स्थापना में, तो क्या है कि आप कमेंट करके हमें बताइए, क्या हो जाएगा, फिर हम अगला वीडियो बना लेंगे, ठीक है। आज के वीडियो में इतना ही, ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर। और हाँ, अगर देखिए दोस्तों, अगर अभी तक ये कहना मैं भूल गया था कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को दबा दें, ताकि हम जो नया न्यू वीडियो बनाएं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए, ठीक है। और अगर आप क्या करते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं, शेयर करते हैं, तो क्या हो जाएगा कि हमारा मोटिवेशन बनेगा और हम क्या करेंगे, तेज़ी से स्पीड में वीडियो बनाएंगे और आप लोगों को क्या हो जाएगा, पढ़ने में मन लगेगा, ठीक है। इसलिए दोस्तों चैनल को क्या करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के बीच में क्या करें, शेयर करें वीडियो के लिंक को, ठीक है। अब चलते हैं, अब फाइनली बाय बाय।